Welcome to Target with SAH. दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं UPSSSC AGTA भर्ती के बारे में। तो AGTA भर्ती के छात्रों के लिए बहुत ज़रूरी जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो में। तो वीडियो को जो नहीं देखेगा या जिसके पास ये जानकारी नहीं होगी तो वो बाद में सच में बहुत ज़्यादा पछताएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को पूरी बात बताई जाएगी, तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, क्या है ये ज़रूरी बात, पूरी बात समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, देखते हैं क्या इसमें। तो एक बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा वीडियो शुरू करने से पहले, इस तरह की जानकारी आप लोगों को कोई नहीं देगा। लोगों को सिर्फ अपना कोर्स बेचने से मतलब है, अपनी पीडीएफ बेचने से मतलब है, किसी ना किसी तरह से कमाई करने से मतलब है, ठीक है। तो मैं जो जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो में वो काफ़ी लोग कॉपी पेस्ट करेंगे और अच्छी बात है, करने दीजिए। जितने भी छात्रों के पास ये जानकारी पहुँचेगी उन छात्रों का ही ये फ़ायदा होने वाला है यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे। तो आज डेट हो गई है एक अप्रैल, ठीक है, एक अप्रैल की डेट हो गई है और नया वित्त वर्ष स्टार्ट हो गया है, नया इकोनॉमिक ईयर स्टार्ट हो चुका है। तो नया साल जो आता है, नया इकोनॉमिक ईयर, तो इसमें बहुत कुछ चीज़ें बदल जाती हैं, ठीक है। तो AGTA भर्ती के बारे में बात करेंगे। जो मैं ये बात बताने वाला हूँ ये AGTA ही नहीं, सभी भर्तियों के लिए इम्पॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पे AGTA के छात्र ही इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो बात करेंगे डायरेक्ट AGTA भर्ती के बारे में, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक पूरे ध्यान से देखिए, पूरी बात आप लोगों को समझ में आ जाएगी क्या मैं बताना चाहता हूँ। देखिए, AGTA की भर्ती आप लोगों की आ रही है और ये थोड़ा लेट ज़रूर हो रही है, जितना भी लेट होना है इसको हो जाए, एक महीने दो महीने जितना भी लेट होना है हो जाए, आएगी पेट 2022 से ही और इसी इकोनॉमिक ईयर में आएगी, ठीक है। नया वित्त वर्ष आज से स्टार्ट हो चुका है, तो आज आप लोगों को बता दें इसी इकोनॉमिक ईयर में आप लोगों की ये भर्ती आएगी और पेट 2022 से ही आएगी, ठीक है। तो जिन लोगों को लगता है यहाँ पे कि ये भर्ती AGTA की नहीं आएगी, तो वो लोग इस वीडियो को यहीं पे छोड़ दीजिए, मत देखिए आगे, और दूसरों को डिमोटिवेट डिमोटिवेट मत कीजिए, ठीक है। फालतू के कमेंट करके दूसरों को डिमोटिवेट मत कीजिए, और जिनको लगता है भर्ती नहीं आएगी वीडियो यहीं पे छोड़ दीजिए, और जिनको लगता है आएगी वो लोग वीडियो को देख सकते हैं। तो आप लोगों को बताना चाहूँगा यहाँ पे कि जो भर्ती आएगी आप लोग आप लोगों की AGTA की भर्ती, तो उसमें आप लोग जब आवेदन करेंगे तो अपनी ही कैटेगरी में आवेदन करेंगे। जैसे कोई ईडब्ल्यूएस में करेगा, ठीक है, कोई ईडब्ल्यूएस में करेगा, कोई ओबीसी में करेगा, कोई एससी, कोई एसटी में करेगा, ठीक है। तो आवेदन करेंगे क्योंकि अपनी कैटेगरी में ही सभी लोग इस कैटेगरी का लाभ उठाना चाहेंगे, और लाभ तभी उठा पाएंगे जब आप लोगों के पास सर्टिफिकेट होगा, और सर्टिफिकेट होगा जब वैलिड सर्टिफिकेट होगा, ठीक है।
तो यहीं पे पूरी कहानी फंस जाती है आके। तो आप लोगों को बता दें, आप लोगों का सर्टिफिकेट जो है वो सबसे पहले बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस वालों के लिए। ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट जो है वो एक ही वित्त वर्ष के लिए मान्य होता है। तो आज एक अप्रैल हो गई है, तो आप लोगों का जो है वो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट एक्सपायर हो गया है, ठीक है। अब आप लोगों से मैं ये बोलना चाहूँगा, आप लोग अपना नया सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, ठीक है। ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा आप लोगों का, पचास से साठ रुपये, पचास से सौ रुपये मान लीजिए खर्चा आएगा टोटल, पचास से सौ रुपये खर्चा आएगा नया ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट। जो भी ई डब्ल्यू एस के छात्र छात्राएँ हैं सभी से बोलना चाहूँगा, अपना सर्टिफिकेट बनवा के रख लीजिए नया वाला। जब ये भर्ती आएगी तो वहाँ जब इसका एग्ज़ाम हो जाता है और एग्ज़ाम पास कर लेते हैं आप लोग, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, तब वहाँ पे इस सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है, तभी आप लोग अपनी कैटेगरी में सेलेक्ट माने जाएंगे।
पिछली बार जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था, मेरे एक फ्रेंड ने AGTA में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया था, ठीक है। तो जो सर्टिफिकेट मांगा गया था वो उसी टाइम का मांगा गया था जब ये वैकेंसी आई थी AGTA की, AGTA का NOTIFICATION आया था, तो उसी टाइम का, उसी टाइम पीरियड का जो है वो कास्ट सर्टिफिकेट मांगा गया था। जब आरक्षण का लाभ लेना हो, जिस कैटेगरी में आवेदन करेंगे उसी कैटेगरी में आप लोगों को सीट चाहिए हो, तो उसी टाइम का, टाइम पीरियड का जो है सर्टिफिकेट मांगा गया था। लेकिन बहुत से छात्रों के पास नहीं था, वो जैसे तैसे करके फिर बाद में कुछ अलग से छात्रों से लिखवाया गया था कि जो भी आयोग का फैसला होगा वो मान्य होगा। फिर बाद में उन लोगों को ज्वाइनिंग दे दी गई थी, ठीक है। तो आप लोगों को इसलिए मैं ये जानकारी दे रहा हूँ कि अभी आप लोग मेहनत से पढ़ाई करेंगे, फिर एग्ज़ाम पास कर लेंगे, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम में आप लोगों को कोई भी दिक्कत परेशानी ना हो, इसीलिए मैं बोलना चाहूँगा आप लोग अपना ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट बनवा लीजिए। आप लोगों का एक्सपायर हो चुका है, पुराना वाला भी फेंकना नहीं है, क्या पता पी टी के टाइम का मांग ले, पिछले साल का मांग ले, क्योंकि पी टी से भर्ती आ रही है पहली बार, तो पी टी का जो आपका NOTIFICATION आया था उस टाइम का मांग ले सर्टिफिकेट, या फिर जब AGTA का NOTIFICATION आएगा उस टाइम का सर्टिफिकेट मांग ले। तो पीटी का सर्टिफिकेट होगा आप लोगों के पास, पीटी के जब NOTIFICATION आया था पिछले इकोनॉमिक ईयर में, तो उस टाइम का जो सर्टिफिकेट होगा वो भी रखा रहें आप लोग, रखे रहें। और AGTA के टाइम का जो NOTIFICATION आएगा इस टाइम का भी आप लोग सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा लें और रखे रहें, तभी आप लोगों को अपनी कैटेगरी में फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा बात कर लेते हैं, आगे चलते हैं ओबीसी वालों के लिए। ओबीसी और एससी एसटी इन लोगों का तीन तीन साल के लिए जो है वैलिड होता है। S C S T O B C O B C का वाल जो है तीन साल के लिए वैलिड होता है।
और आप लोग देख लीजिए कि अभी से तीन साल पहले तक का आप लोगों का सर्टिफिकेट है या नहीं। अगर है तो आप रखना चाहें उसको रख सकते हैं, लेकिन मैं तो आप लोगों को भी यही राय दूंगा कि आप लोग भी अपना नया ओबीसी सर्टिफिकेट बनवा लें। ओबीसी, एससी, एसटी जो भी हो आप लोगों की कैटेगरी, उसका सर्टिफिकेट बनवा के रख लें, ठीक है। क्योंकि अभी आप लोग मेहनत से एग्ज़ाम देंगे, मेहनत से पढ़ाई करेंगे, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो इसी टाइम पीरियड का अगर मांगा गया सर्टिफिकेट तो आप लोग कहाँ से देंगे। तो आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, इस वजह से आप लोग पचास से सौ रुपये खर्च कीजिए और अपना एक सर्टिफिकेट बनवा के रख लीजिए अपनी कैटेगरी का, ताकि आप लोगों की जो सीट है रिजर्व हो जाए अपनी कैटेगरी में, आप लोग सिलेक्शन पा सकें। देखिए, NOTIFICATION जब आ जाएगा तो उसमें सभी की सभी कैटेगरी की अलग अलग सीटें रिजर्व होंगी। तो ईडब्ल्यूएस की होंगी, ईडब्ल्यूएस की होंगी, ओबीसी की होंगी, एससी एसटी की होंगी, ठीक है। तो आप लोग अपनी कैटेगरी में अगर लाभ चाहना चाह लाभ पाना चाहते हैं, आरक्षण का लाभ पाना चाहते हैं, तो आप लोगों के पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए वैलिड, जब का आयोग मांगेगा तभी। और जब NOTIFICATION आ जाएगा तो उसमें साफ साफ लिखा होगा कि किस टाइम का आयोग को चाहिए कास्ट सर्टिफिकेट, ठीक है। तो जब NOTIFICATION आ जाएगा मैं एक बार वीडियो बना के आप लोगों को फिर से जानकारी दे दूंगा, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल पचास से सौ रुपये की बात है, मैं बार बार बता रहा हूँ, ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा इसमें। आप लोग कास्ट सर्टिफिकेट ज़रूर बनवा के रख लीजिए अभी का, ताकि आप लोगों को बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे ज़्यादा दिक्कत ना हो। देखिए, सीटें रिजर्व रहेंगी, NOTIFICATION आएगा तो सभी की अपनी अपनी सीटें रिजर्व रहेंगी, ईडब्ल्यूएस की, ओबीसी की, एससी एसटी की, एससी एसटी की, ठीक है। तो ये सीटें रिजर्व रहेंगी। तो आप लोगों को अगर इन सीटों में भी फाइट करना है, लाभ चाहिए आरक्षण का, तो आपके पास वैलिड कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। नहीं तो आप लोग जो हैं अनरिजर्व जो सीटें होंगी उसमें ही आप लोग वैलिड माने जाएंगे बिना वैलिड कास्ट सर्टिफिकेट के। इसके अलावा आप लोग जो हैं, आप लोगों का रिजल्ट जो है वो तो आ जाएगा, लेकिन आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम होगी अगर आप लोग वैलिड कास्ट सर्टिफिकेट नहीं दे पाएंगे। अभी आप लोग बनवा के रख लीजिए अपना सर्टिफिकेट, ठीक है। ईडब्ल्यूएस वाले तो ज़रूर बनवा लें, क्योंकि आप लोगों का एक्सपायर हो चुका है, हर बार नए वित्त वर्ष में नया सर्टिफिकेट चाहिए होता है। तो जब NOTIFICATION आ जाएगा मैं आप लोगों को फिर से जानकारी दे दूंगा कि किस टाइम पीरियड का चाहिए। और अभी मैं ये जानकारी दे रहा हूँ क्योंकि नया वित्त वर्ष स्टार्ट हो गया है और आप लोग अपना सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, ठीक है। शायद आप लोगों को ये जानकारी अभी थोड़ी फालतू लग रही हो, लेकिन ये तब ज़्यादा प्रॉब्लम होती है जब आप लोग मेहनत से सेलेक्ट हो जाते हैं, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ये सोचते हैं कि एक भी डॉक्यूमेंट कम ना हो जाए, किसी तरह से मेरी मेरा सिलेक्शन ना रुक जाए, मेरी ज्वाइनिंग ना रुक जाए। उस समय बहुत ये चीज़ अखरती है और बहुत ही ज़्यादा ऐसा लगता है कि कोई कुछ भी कर ले, कोई कुछ भी कितना भी पैसा ले ले, बस मेरा काम कर दे, ऐसा ही लगता है, क्योंकि पिछली बार छात्रों को ऐसा ही लग रहा था। और आप लोगों को ये दिक्कत ना हो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, आप लोगों को कोई भी दिक्कत परेशानी ना हो। तो ये हो गई पूरी जानकारी। तो ऐसे ही जानकारी पाने के लिए आप लोगों को यहाँ पे जानकारी दी जाएगी। तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि सभी गरीब छात्रों को ये पता चल जाए। जो गरीब गांव के देहात के छात्र हैं उनको ये जानकारी, इस तरह की जानकारी नहीं हो पाती है, तो उन लोगों को भी बता दीजिए, वीडियो शेयर कर दीजिए। खासकर उन लोगों के लिए ही ये वीडियो बना रहा हूँ मैं। तो ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।